गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज फरवरी की 10 तारीख है और मेरे गार्डन में आज बहुत से फूल खिले हैं, इसलिए मैं आज आपको इसके बारे में बताना चाहती हूँ। ये जो प्लांट आपको दिख रहा है यह एक kalanchoe का प्लांट है। ये अब फरवरी में पूरा खिल चुका है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसकी अपडेट बता दूं। यह येलो डबल पैटर्न में kalanchoe है। इसको मैं नर्सरी से पचास रुपये में ख़रीद के लाई थी। जनरली वैसे सौ डेढ़ सौ रुपये में ये मिलता है, लेकिन उसने मुझे पचास रुपये में दे दिया तो मैं लेके आ गई। यह Nasturtium का प्लांट है। यह इजी टू ग्रो प्लांट है। ये इसे कोई भी मिट्टी में लगा सकते हैं। यह प्लांट मुझे बहुत ही अच्छा लगता था, इसलिए इस बार इस, इसके बीज मिल गए थे तो मैंने इसके बीज लेके आ गई थी। और इसको मैंने अक्टूबर में लगाया था, लेकिन अक्टूबर में इसके बीज नहीं लगे। फिर मैंने इसको नवंबर में लगाया और इसके सीडलिंग तैयार हो गई थी। अब फरवरी में इसके काफ़ी फूल आने लगे हैं और ये तीन तरह के फूल खिले हैं इसमें, रेड, ऑरेंज, डार्क और लाइट ऑरेंज खिल रहे हैं। इसमें जो पीले पत्ते पड़ गए हैं उसे निकाल देना चाहिए, निकाल देना चाहिए। और जो फ्लावर्स सूख चुके हैं या फ्लावरिंग दे चुके हैं उस फ्लावर को भी निकाल देना चाहिए, जिससे कि और ज़्यादा फ्लावरिंग हो। ये इसकी पत्तियाँ भी देखने में कितनी सुंदर लगती हैं। ये फ्लावर बहुत ही अच्छा और सुंदर है। अब जो आप देख रहे हो यह marigold red jafri है। यह हाइब्रिड वैरायटी के फ्लावर है। इसको भी मैंने बीज से लगाए थे। यह एक ड्राफ्ट वैरायटी है और यह भी बहुत ही सुंदर लगते हैं। यह स्टॉक का फ्लावर प्लांट है। यह भी बहुत ही खिल रहा है मेरे गार्डन में और अब इसमें सिंगल पैटर्न में अब बीस सीड बनना स्टार्ट हो गए हैं और इसमें फलियां भी आने लग गई हैं। देखो बहुत सी फलियां आई हुई हैं और बीज स्टार्ट हो जाएंगे। यह डबल पैटर्न है, इसमें कोई फलियां नहीं बनी हुई हैं। इसमें फूल को हटा रही हूँ, उसके पीछे कोई फलियां नहीं बनी हुई हैं। इसका मतलब डबल पैटर्न में कोई नहीं फलियां नहीं बनती हैं। ये जो मैंने ट्रांसप्लांट किए थे उसमें भी छोटे-छोटे फूल आना स्टार्ट हो गए हैं। इन सब में, में फूल बन रहे हैं। यह पॉपी के फूल फ्लावर हैं। यह भी मैंने बीज से लगाए थे जो अब आना स्टार्ट हो गए हैं। ये एलाइसम के प्लांट है। इस ये इसे स्वीट एलाइसम भी कहते हैं। इनमें गुच्छों में फूल आते हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं और इसमें भीनी भीनी खुशबू आती है।
यह मैरीगोल्ड के प्लांट है, ये घर पर ही इसके सीड तैयार किए हुए हैं। ये जो माला आती है पूजा में वगैरह उसके ही सीड्स बिखेरे हुए हैं। ये भी बहुत सुंदर प्लांट है। यह स्वीट पटाटो के प्लांट है, इसमें बहुत ही सुंदर फूल आते हैं जो काफ़ी टाइम से खिल रहे हैं मेरे गार्डन में। और इस ये इसकी लंबी लंबी बेल होती है। यह सालों साल चलने वाला पौधा है। यह एक बार मैंने दो साल पहले लगाई थी जो आज तक चल रही है। इसकी कटिंग लगाते रहते हैं। विंका का पौधा है, इसे सदाबहार भी कहते हैं। जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका काम है। ये पूरे साल गार्डन में बने हुए रहते हैं और ये फूलों की इसकी शोभा बनी हुई रहती है। इसमें आजकल बहुत सी वैरायटी और कलर आने लगे हैं। मेरे पास भी चार पांच कलर हैं जो बहुत खिलते रहते हैं और इसके सीड्स इतने आते हैं कि वो गिरते रहते हैं और अपना आप ही ये पौधे बनते रहते हैं। ये गार्डन से ख़त्म ही नहीं होते हैं। यह गलाडिया का फूल है, ये भी बहुत भर भर के फूल आते हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं। इसके मैंने अभी बीज देखे थे तब लेके आई थी। ये सिंगल वैरायटी सिंगल पैटर्न का है और ये डबल पैटर्न के है जो मेरे पिछले साल के हैं और ये भी बहुत ही अच्छे भर भर के फूल आते हैं। पूरी सर्दी में ये भी फूल देते हैं और गर्मियों में भी इसके वो अपना आप ही सीड गिर गिर के तैयार होते रहते हैं और अच्छे लगते हैं। यह सिनेरिया के प्लांट है जो मैंने बीज के द्वारा लगाए थे और अक्टूबर में लगाए थे। तो इसको फूल आने में तीन महीने लगते हैं। तो अब फरवरी स्टार्ट हुई है तो थोड़ा थोड़ा इसमें ना जो कली आना स्टार्ट हुई है। ये बहुत सारे गमले मैंने तैयार किए हैं, कुछ में बड़े, कुछ में छोटे, कुछ में सीडलिंग अभी पड़ी है, तो बहुत सारे लगा दिए थे। इसके फ्लावर दिखने में बहुत सुंदर लगते हैं तो इसलिए मैंने इसके बहुत सारे बीज डाल दिए थे और बहुत सारे ये तैयार हो गए हैं। सर्दियों में भी अपन देख बहुत सारे पौधे लगा सकते हैं और पूरा गा, गार्डन अपन का भर जाता है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना। Thank you.